हमारा Brain, जिससे मैं अभी थोड़े दिनों पहले बात कर रहा था और वीडियो का लिंक डाल दूंगा, हमारा Brain एक कमाल की कॉम्प्लेक्स मशीन है। उसमें एक इतना potential है कुछ भी सोचने का, कोई भी ऐसे थॉट्स लाने का, एक डाउनवर्ड स्पाइरल में जाने का, अपवर्ड स्पाइरल में जाने का, विजुअलाइजेशन और एफर्मेशन करके अपनी पॉजिटिव लाइफ बनाने का, अपनी आइडेंटिटी को डिसरप्ट करने का, हर चीज़ का। लेकिन आज वीडियो में बात कर रहा हूँ कि क्या ये पांच चीज़ें हैं और क्यों ये पांच चीज़ें हमारे Brain के लिए इंपॉर्टेंट है। पहली स्लीप, दूसरा न्यूट्रिशन, तीसरा एक्सरसाइज, चौथा मेडिटेशन और पांचवा आप अपने एनवायरनमेंट में कैसे थॉट्स क्रिएट करते हैं। ये पांचों अल्टीमेटली कैसे Brain को इन्फ्लुएंस करते हैं और क्यों Brain एक मीन मशीन है, मैं उसको क्यों एक मीन मशीन कह रहा हूँ, इसी पे आज बात करेंगे। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए क्योंकि ये आपको केपेबल बनाएगी ये समझने, सोचने और देन एक्ट करने में कि आप अपने Brain को कंट्रोल करते हैं, आपका Brain आपको कंट्रोल नहीं करता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट्स में शेयर करिएगा जो दस फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ उनमें से कौन सा आपको Brain के बारे में बहुत इंट्रीगिंग या बहुत फैसिनेटिंग लगा, और अगर आप कमेंट करेंगे तो इस वीडियो की रीच बढ़ती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएंगे IgnitedNeurons के इस मिशन से to touch a billion lives positively. Fact number one, brain is the fattiest organ of the human body. Brain का साठ प्रतिशत फैट से बना हुआ है। इसके अंदर बहुत सारे ऐसे केमिकल्स और मिनरल्स हैं जो इसको बहुत ही फैटी ऑर्गन बनाते हैं बॉडी का। इसलिए ये भी बहुत ज़रूरी है कि हम इसको right type of fatty acids खिलाएं, जो हमें आमंड्स में से मिलते हैं, कैश्यूज में मिलते हैं, ड्राई फ्रूट्स में बहुत ज़्यादा होते हैं। उन सब से हमारा Brain एफिशिएंटली काम करना सीखता है। इसलिए कहते हैं ना कि वो अखरोट जिसकी शेप भी कुछ Brain जैसी होती है, उसको खाने से आपका Brain तेज़ होता है। पांच बादाम रोज़ खाओगे, आपकी माँ ने इतने सालों तक आपको समझाया, पांच बादाम रोज़ खाओगे तो उससे Brain तेज़ होगा, वो सब कहीं ना कहीं सच है। Fact नंबर टू, हमारा जो Brain है वो करीबन तेईस वॉट की एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है, enough to light a bulb. वो जो इमोज इमोजीज और आइकॉन्स देखते हैं ना जिसमें बल्ब जाग रहा होता है Brain में, वो कितने सच हैं। बट ये इतनी एनर्जी प्रोड्यूस करने को Brain के लिए जो मेटाबॉलिज्म वहाँ चल रहा होता है, जो एनर्जी प्रोड्यूस के मैकेनिज्म्स होते हैं, उससे हमें ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि Brain के लिए रेस्ट भी बहुत ज़रूरी है। I know वो रेस्ट Brain को आपके सोने या उठने बैठने से नहीं मिलेगा क्योंकि Brain बंद तो होना ही नहीं है, बट आप अगर मेडिटेशन को अगर आप अपनी लाइफ में इनकलकेट करते हैं तो that will allow you to at least give some rest to your brain. आप स्लीप डिप्रिवेशन अगर नहीं करते, टाइम पे सोते हैं, टाइम पे उठते हैं, इनफ आवर्स की स्लीप लेते हैं, तो that also calls for enough rest for the brain. तेईस वॉट की एनर्जी प्रोड्यूस करने वाला एक ऑर्गन, आप सोचिए उसका potential कितना हाई है। और अगर आप खुद को लिमिट कर रहे हैं कि ओह मैं वो अचीव नहीं कर सकता या मैं वो नहीं सीख सकती या मैं उस करियर में आगे नहीं बढ़ सकता, तो आप खुद को लिमिट कर रहे हैं, आपका Brain लिमिटेड नहीं है।
Fact number थ्री, वो जो सुना होगा ना आपने कि आप एक से दस परसेंट तक ही अपना Brain यूज़ कर सकते हैं, वो एक मिथ है। आपका पूरा Brain हर समय active रहता है, हर समय उसमें करंट इधर से उधर दौड़ रहा है, न्यूरॉन्स के कनेक्शंस हो रहे हैं, नए न्यूरॉन्स बन रहे हैं। वहीं से एक्चुअली ये नाम आया था IgnitedNeurons, जो आप हर बार सुनते हैं, जिस चैनल को आपने सब्सक्राइब किया है, और अगर अभी तक नहीं किया तो अभी करने का टाइम हो गया है। बट वहीं से ये नाम आया था कि जैसे ही माँ के पेट में बच्चा का कंसेप्शन होता है, to the point we die, हमारा हर ऑर्गन चल रहा है, लेकिन जो पावर हमारे Brain में है सीखने की, ग्रो करने की, चेंज करने की, इवॉल्व करने की, उसने मेरे को बहुत फैसिनेट किया था और इसीलिए मैंने कंपनी का नाम रखा IgnitedNeurons, ये चैनल का नाम भी IgnitedNeurons, क्योंकि मेरा हर शब्द जो मैं आपसे बोल रहा हूँ वो आपके दिमाग में कोई ना कोई न्यूरॉन इग्नाइट ज़रूर कर रहा है। हो सकता है आप सोच रहे हो कि अरे ये तो बकवास है, मेरे को ये वीडियो छोड़ के जाना है, और हो सकता है सोच रहे हो कि अरे मैं तो वेट करूँगा कि टेंथ फैक्ट भी उत्कर्ष क्या बताते हैं, और फिर कमेंट्स में डालूंगा कि कौन सा फैक्ट मेरे को सबसे फैसिनेटिंग लगा। Fact number फोर, Brain का विकास शुरू के जो हमारे एज होती है up to the age of seven eight ten years, तब तक बहुत हाइपर स्पीड पे होता है, वो बहुत एक्टिवली ग्रो कर रहा होता है। बट Brain की जो ग्रोथ है वो पच्चीस साल तक पूरी नहीं होती, उसके बाद भी Brain ग्रो करता रहता है। आपने वो सुना होगा एक, कभी किसी को पैरालिसिस का अटैक हो जाता है तो उनके कुछ part of the brain stops working, but अगर वो बार बार उसको ट्रेन करेंगे, बार बार उसको वो एक्टिवेट करेंगे, तो वो नई नई एक्टिविटीज सीख सकते हैं। जब उनका जो डेड पार्ट है Brain का वो स्टिल काम नहीं कर पाता, लेकिन कोई नया पार्ट काम करना शुरू कर देता है। इसमें एक और बहुत फेमस सेइंग है जो मेरे दिमाग में हमेशा से अटकी हुई है, neurons that fire together wire together. अर्थ उसका ये है कि अगर एक एक्टिविटी आप बार बार करेंगे, चाहे अपनी बाजू को हिलाना हो, चाहे वो लिखना हो, कुछ भी एक्टिविटी को आप बार बार करेंगे तो आप बहुत अच्छे से उसको सीख पाएंगे और आपका जो Brain है वो उसके अगेंस्ट न्यूरॉन्स को कनेक्ट कर लेगा, वो फायर करेंगे और वो वायर हो जाएंगे, जिससे आपका Brain उस एक्टिविटी को और फास्ट तरीके से कर सकेगा। Fact नंबर फाइव, जो हमारी Spinal Cord है, जो हमारे Brain से हमारी पूरी बॉडी को एक तरीके से कनेक्ट करती है, सारी नर्व्स उसमें से निकलती हैं, वो stops growing at the age of four. उसके बाद उसको ऐसी कोई ग्रोथ की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन वो फिर भी लाइफ लॉन्ग हमें सस्टेन कर पाती है। बहुत ही मतलब मैं, मैं बार बार इस वीडियो में फैसिनेटिंग वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मैं कमाल एक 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 ऑ में चला जाता हूँ टू जस्ट इमेजिन that हमारी बॉडी में इस समय करंट दौड़ रहा है, एक करंट दौड़ रहा है और मुझे कह रहा है कि उत्कर्ष ये बोलो, उत्कर्ष ऐसे करो, और आप भी वही सेम न्यूरॉन्स को इग्नाइट कर पा रहे हैं। Fact नंबर सिक्स, आपने कभी वो Brain Freeze एक्सपीरियंस किया होगा ना, जब इतनी ठंडी हो जाती है कि सब Brain फ्रीज हो जाता है, या आप कुछ ठंडा इतना खा लें कि उससे आपको महसूस हो कि अरे मेरा तो Brain फ्रीज हो गया। वो Brain फ्रीज एक एक्चुअल चीज़ है जब टेम्परेचर ऑफ the skull के ऊपर जो आर्टरीज और वेन्स होती हैं, जो नसें होती हैं, वो इतने ठंडी हो जाती हैं कि उनके अंदर एक कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, जिससे आप महसूस करते हैं कि जैसे मेरा Brain फ्रीज ही हो गया है। हम Brain के potential की बात कर रहे थे ना, तो Fact नंबर एट ये है कि एक सैंड जितना Brain टिश्यू का टुकड़ा, एक सैंड का पार्टिकल जो होता है उतना सा टुकड़ा, उस टुकड़े के अंदर एक लाख न्यूरॉन्स और एक बिलियन साइनेप्सिस होते हैं। साइनेप्सिस न्यूरॉन्स के कनेक्शंस होते हैं। एक सैंड जितने ग्रेन में, एक Brain के उस उस टिश्यू में इतने सारे न्यूरॉन्स होते हैं। तो आप ये सोचिए कि जो हमारा Brain है उसकी potential कितनी हाई है। It's amazing जो हमें ये ऑर्गन दिया है उसको हम लिमिट नहीं करें। मैं बार बार इसी पॉइंट पर आ रहा हूँ, बट आपको ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि आप किसी भी पाथ पे, जैसे आप कुछ नया सीखना चाहते हैं, just put yourself at work. आप एक कमिटमेंट बना लीजिए, एक हैबिट क्रिएट कर लीजिए कि मैं इस काम को रोज़ करूँगा, हमेशा करूँगा, रिपीट करता रहूँगा। और repetition when done in the right way with the right feedback will lead to success come what may. Fact number आठ, Brain के अंदर ये जो करंट दौड़ता है इसकी स्पीड कुछ 270 माइल्स पर आवर की होती है। इस स्पीड के साथ Brain के अंदर ये सब हो रहा है कि हम हम बहुत कुछ तो कंट्रोल भी नहीं कर पाते। इससे मैं ये ज़रूर आपको शेयर करना चाहूँगा कि आप अपने Brain को इस तरीके से समझिए कि वो केपेबल है to go into auto pilot mode. उसको लगेगा कि सुबह उठना है, नहाना है, धोना है, जो करना है, जैसे करनी लाइफ वैसे चलती रहेगी। उस मोनोटनी को अगर आप ब्रेक करना चाहते हैं, उस मोनोटनी में से आप कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन ढूंढना चाहते हैं, तो कोई वीडियो देखना, किसी बुक को रीड करना, किसी ऐसे इंसान से बात करना जो आपको इंस्पायर करता है, ये सारे तरीके हेल्प करते हैं। जो थॉट्स आपके Brain को जा रहे हैं वो थॉट्स ही आपके Brain को और फिर उससे निकलने वाले आपकी आइडेंटिटी को बना रहे हैं। तो बहुत ध्यान रखिए कि कौन से थॉट्स आपके Brain तक पहुंच रहे हैं, क्या आप कंज्यूम कर रहे हैं, क्या आप ऑनलाइन देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, इन सबसे बहुत इन्फ्लुएंस होता है कि आपका Brain क्या सोच रहा होगा। Fact number नाइन, Brain की जो स्टोरेज है वो एक टेराबाइट, दस गीगाबाइट इतनी नहीं है। It's virtually infinite. Brain के अंदर इतना potential है कि वो कितना भी स्टोर कर सकता है, किसी भी तरीके से उसको इवॉल्व कर सकता है। एक रिसर्च में बताया गया था कि Brain के अंदर छियासी, एटी सिक्स बिलियन न्यूरॉन्स हैं और वो मिलके कुछ हज़ार ट्रिलियन साइनेप्सिस और कनेक्शंस बना सकते हैं। It's virtually infinite जो आपके Brain की कैपेबिलिटीज़ हैं। और, और चाहे आप पाँच साल के हैं, पच्चीस के हैं, तीस के हैं, पचास के हैं, yes the speed of learning decrease हो जाएगी, the speed at which we can manoeuvre task थोड़ा कम हो जाता है, बट अगर आप अपने Brain को ट्रेन कर सकते हैं तो आप किसी भी एज पे कुछ भी सीख सकते हैं। हमारा ये किसी को कहना कि अरे तेरे को मैथ्स नहीं आता, तू इंग्लिश नहीं सीख सकता, तू आर्ट नहीं कर सकता, किसी को भी लिमिट करना एक बॉक्स में बिल्कुल गलत है। आप सब कुछ भी करने के लिए केपेबल हैं। एंड I know ये फजी फील होता है, बट एक बार कोशिश करके देखो, और अगर नहीं होता है तो कमेंट्स में डालो कि क्या आप नहीं अचीव कर पा रहे हो। I am gonna personally make it my mission in life कि मैं आपकी आके मदद करूँ और हम उस चीज़ को ज़रूर सॉल्व कर पाएंगे। Finally fact number ten, Brain के अंदर एक बहुत छोटा सा पार्ट है जिसका नाम है, बादाम जितना पार्ट है, Amygdala. वो Amygdala जब भी आप किसी हाइटेंड इमोशन में होते हैं, वो Amygdala आपके पूरी एक्शन को, Brain को हाईजैक कर लेता है। वो होता है ना कि अगर आप कहीं आग लगी है और आप उसमें हाथ डाल रहे हैं तो झटके से आप हाथ को पीछे कर लेंगे। Amygdala का वही काम होता है। अब आज आग में हाथ तो हमें रेयरली डालना होता है, अगर आप कुक वुक करते हैं तो I understand, but कोई मैनेजर अगर आपको फीडबैक दे, कोई प्रोफेसर कह रहे ये तो अच्छा पेपर नहीं बनाया, किसी नौकरी से आपको रिजेक्ट कर दिया जाए, या सड़क पर किसी ने आपकी कार को टक्कर मार दी, तो जो हाइटेंड एंगर होता है, एंजाइटी होती है, कोई भी ऐसे इमोशंस होते हैं, वो कॉज करते हैं Amygdala का हाईजैक। उसको ट्रेन करने का भी एक ही बढ़िया मेथड है, which is meditation. Ultimately brain एक मीन मशीन है, Brain एक बहुत ही अमेजिंग ऑर्गन है जो हमें गिफ्ट मिला है एक हायर फोर्स से। हमें उस Brain को बहुत अपने उसके हाईएस्ट potential तक यूज़ करना, उसको ग्रो करना, आई थिंक ये मेरी और आपकी हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So sleep, nutrition, exercise, the right thoughts and then meditation, इन पांच चीज़ों को अप्लाई करते रहिए और ये जो आपको एक इनफाइनाइट रिसोर्स दिया है उसको बहुत अच्छे से यूज़ करिए। If the video was of value today, please share it with others. Please comment कौन सा फैक्ट था जो आपके लिए सबसे इंट्रीगिंग था। As always, IgnitedNeurons, we are on a mission to touch a billion lives positively. And आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमारे मिशन में हमारा साथ देता है। So why don't you go ahead and do that.